हाँ तो मेरा नाम है ग़ुलाम दस्तगीर। मैंने किया है एनईडी यूनिवर्सिटी से सिविल इंजीनियरिंग 1990 में 1990 में। उसके बाद मैं चला गया था केडीए कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी। फिर वहाँ से मैं चला गया था एमएस करने मिशिगन यूनिवर्सिटी डिट्रॉय अमेरिका में। तो आज की जो इन्फॉर्मेशन वीडियो है वो है एनिमल वेस्ट। तो साइंस एंड रिलीजन दोनों पे बताते हैं ना, जानवरों का हिसाब किताब। साइंस ये कहती है कि जो एनिमल वेस्ट यानी कि किसी भी जानवर का जो पेशाब या पैखाना होता है ना, वो इंसान के लिए सही नहीं होता है। यानी कि किसी भी जानवर का पेशाब पीना या उसका पैखाना खाना जो है वो इंसान के लिए सही नहीं है। अब लोग जो हैं वो गाय का पेशाब भी पी रहे हैं, गोबर भी खा रहे हैं, तो वो साइंस कहती है ये एब्सोल्युटली नॉनसेंस है, ये तो भूल जाओ, ये तो कोई चीज़ सही नहीं है। तो इसी तरीके से अगर मुसलमान ऊँट का पेशाब पी रहे हैं तो ये भी सही नहीं है। यानी कि साइंस क्या कह रही है कि जो भी आपका जो जानवर है या परिंदा है, उसका जो पेशाब और पखाना है वो इंसान के लिए खाना और पीना सही नहीं है, तो उसको हमेशा अवॉइड करना है। तो अब आया थी यहूदियों को, ईसाइयों को जो है ना बता दिया गया था कि जो एनिमल का जो वेस्ट है ना उसको किसी भी सूरत में खाना नहीं है। तो ये जो अब हिन अब मसला पता क्या आ जाता है, मसला ये आ जाता है कि हिंदू रिलीजन में ये गाय का पेशाब पी रहे हैं, ठीक है ना, या गाय को गोबर भी खा रहे हैं, ठीक है। तो अब ये कहते हैं कि भाई इसके अंदर बीमारियों का इलाज है, एनिमल वेस्ट के अंदर किसी भी बीमारी का कोई इलाज नहीं, तो ये सब बुलशिट है। तो कि किसी भी परिंदे और जानवर के पेशाब पखाने के अंदर किसी भी कोई किसी भी कोई भी बीमारी का इलाज नहीं है, तो इसको जो है ना भूल जाएं आप, साइंस तो ये कह रही है। और ये जो रिलीजियस लोग हैं ये कह रहे हैं कि गाय का पेशाब पी लो तो कोरोना वायरस नहीं होगा, तो ये भी बुलशिट है। तो ऐसे रंग प्रोपेगेंडे किए हुए हैं ना हर चीज़ के बारे में कि बस अल्लाह ही काफ़ी, अल्लाह ही शाफ़ी। तो अब ये मुसलमानों को भी यही है कि ऊँट का जो है ना पेशाब पी लो, उसमें बीमारियों का इलाज है। ये भी बुलशिट है। साइंस तो यही कहती है कि बुलशिट है। तो इसलिए ये है कि जानवरों का वेस्ट, चाहे पेशाब हो चाहे पैखाना हो, वो किसी भी सूरत में किसी भी बीमारी का उसके अंदर कोई इलाज नहीं है। और दूसरी चीज़ ये है कि कुछ जानवर हैं जिनका पेशाब जो है पीते हैं ना जैसे, तो उससे इंसान की सेहत को नुकसान नहीं होता। लेकिन कुछ जानवर हैं साइंटिफिकली जिनका पेशाब पीने से और पैखाना पैखाना जो है उनका वो खाने से इंसानी सेहत को नुकसान होता है। तो मैंने पहले भी बताया था कि क्योंकि साइंस का सबसे बड़ा मसला ये आया हुआ है कि साइंस कहती है कि ये अरसे दराज से लोग जो है ना गाय का पेशाब पी रहे हैं, तो उनको इस गाय के पेशाब पीने से कोई बीमारी नहीं होती। अगर वो इनको होती कोई बीमारी तो ये इस पेशाब, गाय का पेशाब पीना पीना छोड़ देते और यही गाय का पखाना भी खा जाते हैं। तो ये अगर इनको कोई बीमारी होती तो फिर ये गाय का पखाना भी खाना छोड़ देते हैं। दूसरी चीज़ ये कि एनिमल वेस्ट जो होता है ना, उसके अंदर हमेशा कोई वो पाकीज़गी और तहारत तो होती नहीं, उसके अंदर गंद होती है ना। तो ये भी याद रखें कि उसके अंदर कोई पाकीज़गी, कोई तहारत नहीं होती, वो ए टू ज़ी गंद होती है। चाहे वो हिंदू गाय का पेशाब पिएँ या चाहे मुसलमान ऊँट का पेशाब पिएँ, दोनों एक ही चीज़ है साइंस की नज़र में। साइंस क्या करी कि चाहे गाँव गाय का पेशाब पियो या चाहे ऊँट का पेशाब पियो, जैसे गाय का पेशाब हिंदू पी रहे हैं और ऊँट का पेशाब मुसलमान पी रहे हैं, तो दोनों की एक ही, तो दोनों को इससे बचना है। तो इस यहूदी ईसाई जो है ना, वो एनिमल वेस्ट जो है ना, वो नहीं खाते ना पीते, ना वो जानवरों का पेशाब पीते हैं और ना उनका पैखाना खाते हैं। तो ये हो तो उनको वन हंड्रेड परसेंट पता है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जब भी रिलीजियस बिलीफ पे जब जाए ना, तो आपको पता चलेगा।
कि इसका क्या मसले मसाइल हैं। तो साइंस को आप इतना वो नहीं समझें। साइंस जो है ना, अब ये है कि कुछ, अब ये है कि ये तो सारी वो, अब यही रॉन्ग इन्फॉर्मे, अब ये इसी को मैं तो कहता हूँ ड्रामा टोपी। ये ड्रामा टोपी है कि गाय का पेशाब पीने से आपको कोरोना वायरस नहीं होगा, गाय का पेशाब पीने से आपको कैंसर नहीं होगा, अगर कैंसर हो गया तो उसका इलाज हो जाएगा, पेशाब पिए गाय का तो। ऐसा कोई चक्कर नहीं है। ये सब ड्रामा टोपी कहते हैं हम इसको, ड्रामा टोपी के रॉन्ग इन्फॉर्मेशन अपनी तरफ से मन गढ़त जो है इन्होंने कहानियाँ बना ली हैं। तो इसमें भी गाय को गोबर खाने से कोई वो कैंसर से कैंसर नहीं होगा, ये तो सब, या कैंसर हो गया तो उसका इलाज हो जाएगा, गा, गाय को गोबर खा लोगे तो, ऐसा कोई चक्कर नहीं है। तो ये बहुत गलत चक्कर है। अब अल्लाह ने, अब ये तो अब ये साइंस का तो मैंने बता दिया ना एनिमल वेस्ट पे, अब अल्लाह की तरफ चलते हैं। अल्लाह ने जानवर बनाए, परिंदे बनाए, ठीक है ना, और इंसान को भी बनाया अल्लाह ने, ठीक है। अब जो जानवर और परिंदे अल्लाह ने बनाए उसमें कुछ अल्लाह ने जानवर हलाल और कुछ हराम बनाए। तो जिनको जिनको हलाल बनाया उनका गोश्त इंसान खा सकता है, और जिनको हराम बनाया उसका गोश्त इंसान नहीं खा सकता। तो अल्लाह ने क्या करा कि जानवर बनाए जिसमें से कुछ कुछ हैं जिनका गोश्त मुसलमान खा सकता है, लेकिन वो कुछ जानवर ऐसे हैं जिनका गोश्त जो है वो मुसलमान नहीं खा सकता। तो हलाल और हराम जानवर बनाया अल्लाह ने। तो अब उसके अंदर फिर ये भी रखा है कि हलाल जानवर अगर आपके ऊपर पेशाब कर दे या उसका गोबर या पखाना उसका आपके कपड़ों पर गिर जाए तो उससे आपके कपड़े नापाक नहीं होते। नापाक ना होने का मतलब यह है कि उन्हीं कपड़ों में आप वज़ू करके नमाज़ पढ़ सकते हैं। तो ये प्रिविलेज तो चलो कॉमन सेंस है, चलो गुजारा है, फिर भी गुजारा है कि भाई अगर गाय का पेशाब आपके कपड़ों पे गिर जाए तो आप उसके अंदर वज़ू करके नमाज़ पढ़ सकते हैं। लेकिन ये कि गाय का पेशाब ही पी रहे हैं तो ये तो बहुत जुल्म है, बहुत जुल्म है। तो ये तो ज़्यादती है सरासर।
तो इसलिए कहते हैं कि भाई ये बिदतें जो है ना, जो रिलीजन के अंदर बिदतें रखी हैं ना, इनसे बचें और छोड़ दें बुराई का रास्ता कि पेशाब पीने से जो है ना बीमारियों का इलाज हो रहा है। ऐसे बीमारियों का इलाज पेशाब पीने से होता तो फिर बात ही क्या थी। तो ऐसा कोई चक्कर नहीं है कि किसी भी बीमारी का इलाज जो है ना वो गाय का पेशाब पीने से और ऊँट का पेशाब पीने से नहीं हो रहा है। डेफिनेटली गाय का दूध पीने से हो सकता है किसी बीमारी का इलाज, गाय को गोश्त खाने से हो सकता है किसी बीमारी का इलाज। तो कोशिश करें कि इन चीज़ों को समझें। तो बहुत गलत तरीका है भाई इस, ये तो पूरी बैंड बजा दी इन लोगों ने। अब देखें, मैंने बताया था पहले भी कि अल्लाह ने जो है कुरान की हर आयत के अंदर अलग अलग फ़ायदा रखा है, ठीक है ना। तो सूरह इखलास और सूरह काफिरून के अब इसका देखें ये बताते क्या हैं, सूरह इखलास पढ़ेंगे या सूरह अल काफिरून पढ़ेंगे तो इसके अंदर दो चीज़ों का ज़िक्र कराया गया है कि इसके अंदर अल्लाह का अल्लाह का सूरह इखलास में तो ये बताया गया कि अल्लाह का कोई बेटा भी नहीं है, कोई बेटी भी नहीं है और कोई उसकी बीवी भी नहीं है, वो अकेला है। तो इसको पढ़ने से ये हर नमाज में पढ़ते हैं, तो इसके पढ़ने का फ़ायदा क्या है कि ये वन थर्ड ऑफ the Quran के बराबर इसका सवाब है, ठीक है ना। तो अगर जिसने सूरह इखलास पढ़ ली एक मिनट की तो उसको वन थर्ड ऑफ the Quran उसका फ़ायदा सवाब मिलेगा कि अगर वो वन थर्ड कुरान पढ़ता तो उससे जो उसको सवाब मिलता तो वो एक सूरह इखलास से मिल जाएगा। सूरह काफिरून का भी यही है, अल काफिरून में भी अल्लाह की हम्द सना की गई है, तो उसके अंदर भी अल्लाह ने यही कहा है कि वन फोर्थ पच्चीस फीसद one fourth of the Quran जो है वो सूरह अल काफिरून के पढ़ने से फ़ायदा हासिल होता है। तो ये है सूरत हाल। आयतुल कुर्सी जो है मैजिक्स डेविल से बचने के लिए भी इस्तेमाल होती है और चोरों डाकुओं से बचने के लिए भी इस्तेमाल होती है। सूरह मुल्क जो है वो कब्र के अजाब से बचने के लिए पढ़ी जाती है। तो अगर आप सूरह अल मुल्क पढ़ेंगे तो उससे आपको कब्र का जो अजाब है वो नहीं होगा।
सूरह कहफ़, अल कहफ़ जो सूरह है जिसके अंदर वो जाके पहाड़ी में सो गए थे ना, और बाहर कुत्ता उनका बैठा रहता था, बैठा हुआ था, और वो तीन सौ नौ साल तक सोते रहे। तो ये इसमें यह है कि ये सूरत जुम्मे को फ्राइडे को पढ़ी जाती है और अगले फ्राइडे तक जो आपके जो भी गुनाह होते हैं वो अल्लाह आपके बख्श देता है। तो ये है। तो सूरह सूरह बकरा जिन्नात से जिन्नात से बचने के लिए और सूरह फलक, सूरह नास और जादू से बचने के लिए। तो इस तरीके से हैं ये। तो सूरह फातिहा अच्छी सेहत के लिए, यानी कि अल्लाह आपको बीमारी से बचाएगा और अच्छी सेहत देगा। और सूरह रहमान जब आप बीमार हो जाएंगे तो फिर पढ़ेंगे तो अल्लाह आपको बीमारी से रिकवरी कराएगा। तो इस तरीके से है ये। तो मैं बना रहा हूँ एक लिस्ट, एक सौ चौदह पंद्रह सूरह हैं, तो हर सूरत का जो है ना वो जो रियल बेनिफिट है वो मैं आपको शेयर करूँगा, ताकि आपके जो भी मसले मसाइल हैं ना तो उसके हिसाब से आप जो है उसकी तैयारी करें और कुरान से फ़ायदा हासिल करें। और बुराई जो है ना, बुराई है, उसको आप नहीं करें कि भाई वो हिंदू अगर गाय का पेशाब पी रहे हैं तो वो भी गलत है, और अगर मुसलमान ऊँट का पेशाब पी रहे हैं तो ये भी गलत है, दोनों चीज़ें गलत हैं। तो ये नहीं है कि उनकी वो जो कर रहे हैं वो तो गलत है और हम जो कर रहे हैं वो सही है, ये ऐसा नहीं होता भाई, ऐसा नहीं है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। तो ये हो सकता है कि अल्लाह के काम आते हैं कि भाई एक जानवर हलाल है तो उसका पेशाब पखाना भी हलाल होगा, ठीक है ना। हलाल होने का मतलब सिर्फ इतना है कि खा नहीं सकते ना पी सकते, कपड़ों पे अगर गिर जाए तो उससे आप नमाज़ पढ़ सकते हैं। तो नजिस नहीं है ना, नजिस कहते हैं, तो नजिस नहीं है तो अगर जानवर कोई भी हलाल जानवर है, गाय है, भैंस है, बकरी है और कबूतर है, पिजन जिसे कहते हैं ना, चिड़िया है, इस टाइप से इनकी भी कोई भी बींट आपके ऊपर गिर जाए तो आपके कपड़े नापाक नहीं होते, तो उस उन्हीं कपड़ों से आप नमाज़ पढ़ सकते हैं। तो ये है इसका, बस इतना सा फ़ायदा दिया अल्लाह ने कि हलाल जानवर है तो उसका पेशाब पखाना अगर आपके कपड़ों पर गिरता है तो आप उस कपड़े से नमाज़ पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर कौवे का और चील का और कुत्ते और कुत्ते का पेशाब पखाना आपके कपड़े पे गिरेगा तो उसके बाद उन कपड़ों के साथ आप नमाज़ नहीं पढ़ सकते। तो आपको हर हाल में वो कपड़े उतारने हैं, दूसरे कपड़े पहनने हैं और इस तरीके से फिर वज़ू करके नमाज़ पढ़नी है। तो ये है सूरत हाल। तो समझे चीज़ों को कि अल्लाह ने क्या रखा है निज़ाम और साइंस का निज़ाम क्या है। तो साइंस ने तो बता दिया ना आपको कि एनिमल का जो वेस्ट है, एनिमल वेस्ट क्या होता है? इन जानवर का पेशाब पखाना। वो जो है किसी भी सूरत में उसको खाने की और उसको पीने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। तो इसलिए और कुछ जानवर हैं जिनका पेशाब पिए तो उससे आपको नुकसान भी नहीं होता। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपको नुकसान नहीं हो रहा तो आप जो है उसको पिएँ। और दूसरी बात यह है कि ये बिदत ये है कि ये रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है, यानी कि ड्रामा टोपी है कि अगर गाय का पेशाब पीने से बीमारियों का इलाज हो रहा है और गाय का पेशाब पीने से आपको कोरोना वायरस नहीं होगा और गाय का पेशाब पीने से आपको कैंसर नहीं होगा। तो ये सब बुलशिट है। तो इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ ये ड्रामा टोपी है जो डिफरेंट रिलीजन जो है ना वो पहनाते हैं आपको। मुसलमानों के मौलवी ड्रामा टोपी, हिंदू पंडित ड्रामा टोपी। तो ये ड्रामा टोपी जो है ना ये छोड़ दें और हो जाए सीधे। तो अल्लाह हम सबको हिदायत दे और हम सब पे रहम करे और बुराई से हमें बचाए और हमें सीधे रास्ते पर लगाए। तो बस ये आज की इन्फॉर्मेशन हुई। ओके, अल्लाह हाफिज़।